नमस्कार दोस्तों V S knowledge electric channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो, technical helper 2022 परिणाम पर हाई कोर्ट रोक, क्या है पूरा मामला। दोस्तों आज के इस वीडियो में संपूर्ण एनालिसिस करने वाले हैं, सबसे सटीक आखिरकार ये क्या हाई कोर्ट में सच में रोक लग गई है परिणाम के ऊपर, या फिर एक जो कटिंग वायरल हो रही है पत्रिका की, उसमें लिखा है कि न्यायाधीश संजीव प्रकाश शर्मा ने मंत्रालय सेवा अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे के तहत महिलाओं को 30 परसेंट आरक्षण नहीं देने के मामले में परिणाम के ऊपर रोक लगा दी है। जैसे ये न्यूज़ वायरल हुई सोशल मीडिया में, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के कॉल व मैसेज आ रहे थे कि क्या सच में सर इस परिणाम के ऊपर रोक लगा दी गई है। हमने तो आज ट्विटर के ऊपर हैशटैग चला रखा है, परिणाम जारी करो डिस्कॉम, जल्दी से जल्दी हम इंतज़ार कर रहे हैं। काफ़ी सारे विद्यार्थियों की टेंशन बढ़ गई है कि क्या सच में हाई कोर्ट ने रोक लगा दी है। वीडियो को आप दोस्तों पूरा देखना, आपको step by step with proof में दिखाने वाला हूं क्या सच में रोक लग गई है या फिर ये न्यूज़ फेक है। विथ प्रूफ मैं आपको दिखाने वाला हूं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि technical helper भर्ती परीक्षा से जुड़ी हुई तमाम अपडेट, सबसे सटीक विश्लेषण इसी प्रकार आपको देखने को मिले। आइए देखते हैं सबसे पहले जो न्यूज़ वायरल हो रही है। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो, तकनीकी हेल्पर भर्ती के परिणाम पर लगाई रोक, ये न्यूज़ सोशल मीडिया के ऊपर आज वायरल हो रही है सुबह से ही। तो इसका मैंने सबसे सटीक इसकी पूरी जांच पड़ताल की है, आखिरकार सच है या फिर फेक है, मैं विथ प्रूफ आपको मैं दिखाने वाला हूँ क्या है पूरा मामला। सबसे पहले इसकी देखते हैं न्यूज़ में क्या है। जयपुर पत्रिका की न्यूज़ है ये, जैसा कि आप देख पा रहे हो। इसमें लिखा है, हाई कोर्ट ने जयपुर विद्युत वितरण निगम के तकनीकी हेल्पर भर्ती का परिणाम जारी करने पर रोक लगा दी है। आगे दोस्तों इसमें बताया है, साथ ही राज्य सरकार व जयपुर विद्युत वितरण निगम के मुख्य कार्मिक अधिकारी ने से जवाब तलब किया है। न्यायाधीश संजीव प्रकाश शर्मा ने अनुपमा चौधरी की याचिका पर यह आदेश दिया है। न्यायाधीश है संजीव प्रकाश शर्मा है और उसने जो अनुपमा चौधरी एक नाम से कोई स्टूडेंट्स है उसकी याचिका पर यह आदेश दिया है। उसमें लिखा है, प्रार्थी पक्ष के अधिवक्ता जय सिंह राठौर ने कोर्ट को बताया कि जयपुर विद्युत वितरण निगम की तकनीकी हेल्पर भर्ती में राजस्थान अधीनस्थ कार्यालय मंत्रालय सेवा अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे के तहत महिला आरक्षण नहीं दिया गया।
महिलाओं के 30 प्रतिशत आरक्षण दिया जाना चाहिए। ये न्यूज़ दोस्तों वायरल हो रही है। ये अनुपमा चौधरी के वकील हैं जय सिंह, इन्होंने कोर्ट में पेश किया है। सबसे पहले दोस्तों इसमें कहीं नहीं ये दिया गया, मुख्य कार्मिक अधिकारी का नाम नहीं है इसमें, किससे जवाब तलब किया गया है। दूसरा एविडेंस मैं आपको दिखाता हूँ, 1512 पदों का इस भर्ती में कहीं पे वर्णन नहीं है। तीसरा मैं आपको दिखाता हूँ कि न्यायाधीश संजीव प्रकाश शर्मा कहाँ पर हैं अभी वर्तमान समय में, क्या वो जयपुर के मुख्य न्यायाधीश हैं या फिर नहीं है। आइए आपको मैं लेके चलता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो, राज्य ब्यूरो पटना की ये न्यूज़ है, पटना का एक अखबार है। राजस्थान हाई कोर्ट के न्यायाधीश संजीव प्रकाश शर्मा, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो विथ प्रूफ में आपको एक एक चीज़ का सटीक विश्लेषण कर रहा हूँ। पहले ये राजस्थान जयपुर हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे, जैसा कि पत्रिका की न्यूज़ में वो बताया गया है। संजीव प्रकाश शर्मा उसी में ये नाम दिया हुआ है। वर्तमान समय में ये पटना हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। पटना हाई कोर्ट के जज के रूप में शनिवार को शपथ ली है। मुख्य न्यायाधीश संजय करोल ने हाई कोर्ट के शताब्दी भवन की लॉबी में पूरे ग्यारह बजे उन्हें पद व गोपनीयता की शपथ दिलाई। न्यायाधीश शर्मा का जन्म 27 सितंबर उन्नीस सौ चौंसठ को हुआ था। उन्होंने 30 मई उन्नीस सौ सतासी में वकालत शुरू की। दोस्तों वर्तमान समय में मुख्य न्यायाधीश जो उस विज्ञप्ति के अंदर, उस याचिका के अंदर लिखा हुआ है कि संजीव प्रकाश शर्मा वर्तमान समय में पटना हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। आगे दोस्तों मैं एक और एविडेंस आपको बताने वाला हूँ। दूसरा आप देख सकते हो ये पटना की न्यूज़ है, हाई कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर आप लगा सकते हो कि वर्तमान समय में संजीव प्रकाश शर्मा कहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। संजीव प्रकाश शर्मा बने पटना हाई कोर्ट के जज। अब 26 हो गई न्यायाधीशों की संख्या। दोस्तों वो न्यूज़ क्या है, 2018 की भर्ती की न्यूज़ है और किसी असामाजिक तत्व ने इस प्रकार की न्यूज़ को वायरल किया है। इसी ऐसे स्टूडेंट्स के कोर्ट करतूत हो सकते हैं जिसने प्री परीक्षा पास नहीं की है। स्टूडेंट्स में एक भय उत्पन्न करने के लिए, डर पैदा करने के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है। किसी भी हाई कोर्ट ने इस भर्ती के ऊपर किसी प्रकार की रोक नहीं ल-, नहीं लगाई है। यह पूर्ण तरीके से तथ्यहीन है, असामाजिक तत्व की करतूत है। जिस प्रकार से अभी आपने पिछले दिनों देखा, विकास सर का एक जो ट्विटर अकाउंट था, उस ट्विटर अकाउंट के ऊपर किस प्रकार से छेड़छाड़ करके सोशल मीडिया के ऊपर वायरल कर दिया था, वैसे ही असामाजिक तत्व ने इस प्रकार की न्यूज़ को वायरल किया है। ऐसा कुछ भी नहीं है। 2018 की भर्ती की न्यूज़ है। ना तो इसमें मुख्य न्यायाधीश वर्तमान समय में जो प्रकाश शर्मा है वो पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश है, ना उस कटिंग के अंदर 1512 पदों की विज्ञप्ति का वर्णन है, ना मुख्य जो सीपीयू है एन एस नाथावत उसका वर्णन है।
ऐसा कुछ भी नहीं है, किसी भी हाई कोर्ट में इसकी याचिका नहीं लगी है और ना ही लगेगी। आज जिस प्रकार से आपने ट्विटर के ऊपर हैशटैग चलाया है परिणाम जारी करने का, रिस्पॉन्स की जारी करने का, उसका परिणाम आपको आने वाले पाँच से सात दिन के अंदर आपको देखने को मिलेगा। इसी प्रकार के दोस्तों अपडेट देखने के लिए V S knowledge electric channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे सटीक विश्लेषण सबसे पहले आपको इसी प्रकार से मिलता रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ में। आपको किसी प्रकार की घबराने की, डरने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे असामाजिक तत्व है, ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें जब तक परिणाम ज्वाइनिंग जारी नहीं होगी तब तक काफ़ी सारी चीज़ें ऐसे सोशल मीडिया के ऊपर वायरल होगी। जैसे ही कोई अपडेट होगी सबसे पहले आपको इसी चैनल के ऊपर देखने को मिलेगी। जो कि मुख्य न्यायाधीश हैं संजीव कुमार शर्मा, आप लोगों ने सबने देखा, पटना हाइकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश है। ऐसी कोई बात नहीं है, किसी ने भी अभी याचिका नहीं लगाई है। परिणाम बहुत जल्दी जारी होगा, अगले सप्ताह के अंदर आपको बड़ी खुशखबरी देखने को मिलेगी। मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ में।